तो क्या आग ऑडिट दिवस पर क्या कुछ कह रहे हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधिया यह सीधे आपको लिए चलते हैं और आज जब ऑडिट डे का ये महत्वपुन कारकम हो रहा है तो देश अपनी आधादी के 75 वर्ष अम्रुत महुत्सव बना रहा है आज हमें देश की अखंडता के नायक सरदार पटेल की प्रतिमा के अनावरन का सौभागी मिला है गांदी जी हो सरदार पटेल हो या फिर बावा साब आबेट कर राष्ट निर्माण में इन सभी का योगदा कि सीएजी के लिए हम सभी के लिए कोटी कोटी देश वाचियों के लिए बहुत बड़ी प्रेरणा है देश के लिए कैसे बड़े लक्षत्ताई किये जाते हैं कैसे उन्हें हांसिल किया जाता है कैसे व्यवस्ता में परिवर्तन लाया जाता है कि इन महान व्यक्तितों की जीवन गाथा हमें बहुत कुछ सिखाती है साथ वे एक समय था जब देश में ऑडिट को एक आशंग का एक भय के साथ देखा जाता था कि सीए जी बनाम सरकार कि यह हमारी व्यवस्ता की एक सामान्य सोच बन गई थी और कभी-कभी तो यह भी हो जाता था कि बाबू लोग ऐसे हैं ऐसा ही देते हैं बाबू को लगता था इस यह जी वाले ऐसे ही हैं कि हर चीज में उनको नुस्ख भी नजर आता है हरे क्या अपने अपनी बात थी लेकिन आज इस मानसिक्ता को बदला गया है आज आडिट को वेल्यू एडिशन का एहम हिस्सा माना जा रहा है सरकार के कामकाज का आकलन करते समय कि सीएजी के पास आउटसाइडर व्यूपॉइंट का एडवेंटिज होता है अब जो कुछ हमें बताते हैं उस से आफ। झाल झाल